सारी दुनिया है लॉकडाउन में, कोरोना है सबका रोना। डरने वाली बात नहीं है, सावधानी हमको रखनी है। एक मीटर की दूरी से ही बात है हम सबको करनी है। बच्चों आओ पढ़ो सभी, कोरोना से डरो नहीं। बच्चों आओ पढ़ो सभी, कोरोना से डरो नहीं। पढ़ना लिखना है सबको, आगे बढ़ना है सबको।
नमस्कार, मैं निधि पालीवाल आज आपके सामने कक्षा बारह के विषय गणित के अध्याय एक संबंध और फलन का भाग दो लेकर के प्रस्तुत हूँ। हम अपने पिछले भाग में संबंध किसे कहते हैं यह जान चुके हैं। संबंध के प्रांत और परिसर और सहप्रांत इनको भी हम समझ चुके हैं। इस भाग दो में हम संबंध कितने प्रकार के होते हैं इनको जानेंगे। सबसे पहले हम लेते हैं रिक्त संबंध। रिक्त संबंध की हमारी परिभाषा क्या कहती है? समुच्चय ए पर परिभाषित संबंध आर एक रिक्त संबंध कहलाता है यदि ए का कोई भी अवयव समुच्चय ए के किसी भी अवयव से संबंधित नहीं है, अर्थात R is equal to phi subset of A cross A. इसको हम एक छोटे से उदाहरण की सहायता से समझने का प्रयास करते हैं। आइए देखते हैं। हमारे पास एक सेट ए इस प्रकार है जिसके अवयव वन कॉमा टू कॉमा थ्री हैं। हमारे पास एक संबंध आर कुछ इस प्रकार परिभाषित है, x comma y order pair such that x plus y is equal to 10 for all values of x comma y belongs to set A. ये हम अब हम इसको आर को हम अपने रोस्टर फॉर्म में जरा लिख करके देखेंगे। उससे पहले हम आ, अपना ए क्रॉस ए निकाल लेते हैं, देखते हैं हमें ए क्रॉस ए क्या प्राप्त होता है।
ए क्रॉस ए हमारा जो होगा कार्तीय गुणन ए का ए के साथ, वह इस प्रकार लिखेंगे हम। यह हम पिछले भाग में लिखना सीख ही चुके हैं कि यह किस प्रकार लिखा जाता है कार्तीय गुणन। Two comma one, two comma three, three comma three, two comma two, three comma one, three comma two. देख लेते हैं एक बार, वन के साथ हमने सारे अवयव लिख लिए हैं, दो के साथ हमने दो, two comma one, two comma two, two comma three हमारा आ चुका है। फिर थ्री के सब साथ three comma three, three comma one, three comma two, ये हमने ए क्रॉस ए के सभी संभावित क्रमित युग्मों का सेट हमने निकाल लिया है। अब हम देखते हैं हमारा संबंध यहाँ आर किस प्रकार परिभाषित है कि संबंध आर हमारा इस प्रकार परिभाषित है कि एक्स और वाई के ऐसे क्रमित युग्मों का समुच्चय, ऐसे ऑर्डर पेयर का सेट जहाँ एक्स और वाई दोनों का जो जोड़ है वह हमें 10 प्राप्त हो, यानी कि जो दोनों घटक हैं, प्रथम घटक और द्वितीय घटक, दोनों का जोड़ हमें 10 प्राप्त हो। तो अब हम इसको रोस्टर फॉर्म में लिखने का प्रयास करते हैं, देखिए हमें प्राप्त होता है कि नहीं। सबसे पहले हम देखते हैं ऑर्डर पेयर सेट लेते हैं वन कॉमा वन, जहां x हमारे पास वन है और y हमारे पास वन है। अब हमने इन दोनों का जोड़ देखा, x plus Y हमारे पास क्या आया यहाँ पर दो आएगा। क्या संबंध को यह परिभाषित कर रहा है? नहीं, संबंध ये कह रहा है कि दोनों घटकों का जो योग है वह हमारा दस हमें प्राप्त होना चाहिए। यहाँ पे जोड़ हमें क्या प्राप्त हो रहा है दोनों का, वन प्लस वन, दोनों घटकों का योग दो, अतः ये आएगा, इसमें नहीं आएगा। वन कॉमा टू, इन दोनों का जोड़ हमने देखा वन प्लस टू हमें क्या प्राप्त हुआ तीन, तीन दस के बराबर नहीं है अतः यह भी नहीं आएगा। वन प्लस थ्री हमें कितना प्राप्त हो रहा है दोनों घटकों का योग चार, तो यह भी क्रमित युग्म संबंध आर के सेट में नहीं आएगा। दो कॉमा वन हम जब देखते हैं इन दोनों का जोड़ हमें कितना प्राप्त होता है टू प्लस वन थ्री। इसी प्रकार देखिए टू प्लस थ्री हमें कितना प्राप्त हो रहा है यहाँ पर दोनों घटकों का योग पाँच, थ्री प्लस थ्री हमको कितना प्राप्त हो रहा है छः। इसी प्रकार देखिए दो और दो इनका जोड़ हमारे पास आ रहा है चार, तीन और एक का जोड़ आ रहा है हमारे पास चार, तीन और दो का जोड़ आ रहा है हमारे पास पाँच। यहाँ पे कोई भी ऐसा क्रमित युग्म हमको दिख रहा है जिसके दोनों घटकों का योग दस हमें प्राप्त हो रहा है? नहीं, ऐसा कोई भी क्रमित युग्म हमें यहाँ प्राप्त नहीं हो रहा है। अतः हमारा संबंध आर जो है वह एक रिक्त समुच्चय हमें प्राप्त हुआ। इसको हम यहाँ पर इस सिंबल फाई से भी दर्शा सकते हैं। आइए अब हम सार्वत्रिक संबंध को समझते हैं। सार्वत्रिक संबंध की हमारी परिभाषा क्या है? समुच्चय ए पर परिभाषित संबंध आर एक सार्वत्रिक संबंध कहलाता है यदि ए का प्रत्येक अवयव ए के सभी अवयवों से संबंधित है, अर्थात R is equal to A cross A. इसको भी हम एक छोटे से उदाहरण से समझते हैं। हमारा इस बार आ, सेट समुच्चय ए हमने कुछ इस प्रकार लिया, one comma two comma three जो इस सेट ए के अवयव हैं। इसके बाद हम इसके ए क्रॉस ए ले लेते हैं, कार्तीय गुणनफल ए का ए के साथ। तो सभी संभावित क्रमित युग्म हम एक बार लिख लेते हैं। ये हमको प्राप्त हो गया two comma one, two comma two, two comma three, three comma one, three comma two और थ्री कॉमा थ्री। ये हमारे सभी संभावित क्रमिक युग्मों का समुच्चय ए क्रॉस एक कार्तीय गुणनफल है। अब यहाँ पे हमारा संबंध आर इस प्रकार परिभाषित है, क्रमित युग्म x comma y such that दोनों घटकों का जो जोड़ है x plus Y वह छः से छोटा हो या छः के बराबर हो, for all values of x comma y belongs to set A. देखते हैं कि हमें क्या प्राप्त हो रहा है इसमें। इसको रोस्टर फॉर्म में जब हम लिखते हैं तो देखिए सबसे पहले इसको चेक करते हैं हम, वन कॉमा वन, इन दोनों का जोड़ कितना आया, दोनों घटकों का योग दो, दो जो कि छः से छोटा है, तो यह संबंध को परिभाषित कर रहा है, तो यहाँ पर वन कॉमा वन हमें प्राप्त होगा। इसी प्रकार हम देखते हैं वन कॉमा टू, इन दोनों का जो जोड़ आ रहा है वह हमारे पास क्या आ रहा है, तीन, तीन जो कि छः से छोटा है, तो यह क्रमित युग्म भी इस समुच्चय में सम्मिलित होगा। अब वन कॉमा थ्री इनके दोनों घटकों का योग हमारे पास क्या आ रहा है, चार।
तो यह भी सम्मिलित होगा। इसी प्रकार टू कॉमा वन दोनों को हमने जोड़ा तो हमें क्या प्राप्त हुआ? यह तीन प्राप्त हुआ और तीन जो कि छः से छोटा है। इसी प्रकार यहाँ पे दोनों घटकों का योग हमारे पास प्राप्त हो रहा है चार। यह भी इसमें सम्मिलित होगा क्योंकि यह कंडीशन को सेटिस्फाइड कर रहा है, संतुष्ट कर रहा है। इसी प्रकार दो और तीन का जोड़ हमें प्राप्त हुआ पाँच, यह भी इसमें सम्मिलित रहेगा क्योंकि यह भी छः से छोटा है। तीन और एक का जोड़ हमें प्राप्त होगा दोनों घटकों का चार, तो थ्री कॉमा वन यह भी सम्मिलित रहेगा। तीन और दो का जोड़ हमको प्राप्त होगा पाँच, जो कि छः से छोटा है, अतः यह भी इसमें सम्मिलित रहेगा। इसी प्रकार तीन कॉमा तीन इन दोनों का, दोनों घटकों का जोड़ हमारे पास आ रहा है छः, जो कि छः के बराबर है। इस कंडीशन को, इस शर्त को संतुष्ट कर रहा है, अतः यह भी इसके अंतर्गत आएगा। अब देखिए यहाँ पर यह संबंध आर जो है वह ए क्रॉस ए के बराबर हमको प्राप्त हो रहा है। जितने जो अवयव इसके हैं वही इसके भी हैं। अतः हम कह सकते हैं कि यह जो हमने उदाहरण लिया है संबंध का, यह एक सार्वत्रिक संबंध है। यहाँ ध्यान देने योग्य बात क्या है कि रिक्त संबंध और सार्वत्रिक संबंध को हम ट्रिवियल रिलेशन यानी कि तुच्छ संबंध भी कहते हैं। अब हम एक और प्रकार लेते हैं, स्वतुल्य संबंध। समुच्चय ए पर परिभाषित संबंध आर स्वतुल्य कहलाता है यदि प्रत्येक ए बिलोंग्स टू समुच्चय ए के लिए क्रमित युग्म A comma A also belongs to set संबंध आर. तो इसको भी हम एक उदाहरण की सहायता से समझते हैं। एक छोटा सा एग्जाम्पल ले लेते हैं। हमारे पास जो सेट ए है उसके अवयव हमारे पास A comma B comma C, हमने तीन अवयव का सेट लिया है। अब हमारे पास एक संबंध आर वन कुछ इस प्रकार परिभाषित है, A comma A, B comma B, C comma C. क्या यह संबंध स्वतुल्य संबंध है? हाँ है। कैसे? देखिए यह आ, पहले प्रत्येक एक अवयव ए के लिए इसमें ए कॉमा ए इस सेट संबंध आर में है, हाँ है।
बी अवयव के लिए हम देखें बी कॉमा बी क्रमित युग्म इस संबंध आर में शामिल है, हाँ है। इसी प्रकार सी अवयव के लिए हम देखते हैं तो क्रमित युग्म सी कॉमा सी इस संबंध आर वन में सम्मिलित है, हाँ है। अतः प्रत्येक अवयव के लिए हमको A comma A belongs to R प्राप्त हो रहा है। अतः हम कह सकते हैं यह संबंध जो है वह स्वतुल्य संबंध है। अब हम एक दूसरा उदाहरण लेते हैं। हमारे पास संबंध एक इस प्रकार लिखा हुआ है, A comma A B comma B. क्या यह संबंध स्वतुल्य है? नहीं है। क्यों नहीं है? क्योंकि इसमें ए के लिए ए कॉमा ए क्रमित युग्म इसमें सम्मिलित है are to set में, बी के लिए बी कॉमा बी इसमें सम्मिलित है, परंतु सी के लिए यहाँ पर सी कॉमा सी क्रमित युग्म इसमें सम्मिलित नहीं है संबंध में, तो हम कहेंगे कि यह संबंध स्वतुल्य संबंध नहीं है। अब हम एक और एग्जाम्पल लेते हैं। हमारे पास इस प्रकार है A comma A, A comma B, B comma B तथा सी कॉमा सी। हमारे पास क्रमित युग्मों का समुच्चय, क्या यह संबंध स्वतुल्य है? हाँ है, क्योंकि ए के लिए हमारे पास ए कॉमा ए क्रमित युग्म इसमें सम्मिलित है, बी के लिए बी अवयव के लिए बी कॉमा बी इसमें सम्मिलित है, सी अवयव के लिए इसमें सी कॉमा सी भी सम्मिलित है। अब अतिरिक्त क्रमित युग्म इसमें सम्मिलित है, इससे इसकी इस कंडीशन पे कोई फर्क नहीं पड़ता है। अतः यह संबंध जो है हमारा स्वतुल्य संबंध कहलाता है। अब हम सममित संबंध की परिभाषा को समझने का प्रयास करते हैं। सममित संबंध समुच्चय ए पर परिभाषित संबंध आर सममित कहलाता है यदि for all values of A comma B belongs to R, A comma B क्रमित युग्म बिलोंग्स टू are से B, B comma A belongs to R हमको प्राप्त हो। इसको भी हम एक उदाहरण की सहायता से समझने का प्रयास करते हैं। हमारे पास एक सेट हमने ले लिया समुच्चय ए, जिसके अवयव हमारे पास क्या है, ए कॉमा बी कॉमा सी। अब यहाँ पर एक चीज़ का ध्यान देखिए कि हमारे पास संबंध एक आर वन कुछ इस प्रकार परिभाषित है।
A comma B, B comma A. क्या यह संबंध सम्मित है? हाँ, यह संबंध सम्मित है क्योंकि for all values of A comma B belongs to समुच्चय ए, यहाँ पर हमको ए कॉमा बी से बी कॉमा ए क्रमित युग्म में भी हमारे संबंध में प्राप्त हो रहा है। यहाँ पर यह जो लिखा हुआ है for all values of A comma B belongs to R, यहाँ पर ये आर जो है वह समुच्चय ए लिखा होना चाहिए। For all values of A comma B belongs to A, यहाँ पर ए कॉमा बी हमारे इस समुच्चय ए के अवयव हैं। अब हम देखते हैं यहाँ पर are to set हमारा इस प्रकार परिभाषित है, B comma C, C comma B. क्या यह संबंध सम्मित है? चेक करते हैं। ए कॉमा बी से हमें बी कॉमा ए क्रमित युग्म इसमें प्राप्त हो रहा है? नहीं प्राप्त हो रहा है। बी कॉमा सी से आ, का से हमको सी कॉमा बी हाँ प्राप्त हो रहा है, परंतु इसके लिए हमारे पास बी कॉमा ए हमको प्राप्त नहीं हो रहा है, इस संबंध आर में सम्मिलित नहीं है, है तो हम कह सकते हैं यह संबंध आर जो है वह सम्मित नहीं है, संबंध are to. अब हम एक और संबंध को समझते हैं, संक्रामक संबंध। समुच्चय ए पर परिभाषित संबंध आर संक्रामक कहलाता है यदि A comma B belongs to R तथा B comma C belongs to R implies that A comma C belongs to R for all values of A comma B comma C belongs to set A. इस संबंध में सबसे महत्वपूर्ण बात क्या है? क्रम की। क्रम हमारा सही रहे तो हम आसानी से इसको हम पहचान सकते हैं कि यह संबंध संक्रामक संबंध है अथवा नहीं। इसको हम एक छोटे से उदाहरण की सहायता से समझने का प्रयास करते हैं। हमारे पास एक समुच्चय ए है जिसके अवयव हमारे पास A comma B comma C है। अब हम एक संबंध आर लेते हैं, आर वन कुछ इस प्रकार है हमारे पास, और हम इसको चेक करेंगे क्या यह संबंध हमारा आ, संक्रामक संबंध है कि नहीं। चलिए देखते हैं इसको।
अब इसमें परिभाषा पे हमें ध्यान देना है। परिभाषा हमारी क्या कह रही है? A comma B belongs to R तथा B comma C belongs to R. तो ए कॉमा सी यानी कि इससे हमें क्या मिल रहा है? ए कॉमा सी हमको प्राप्त हो रहा है आल्सो बिलोंग्स टू आर. तो देखिए यहाँ पर ये चीज़ इस क्रम का हमको ध्यान रखना है, यानी कि जहाँ पर इसका द्वितीय घटक ख़त्म हो रहा है, जहाँ ये द्वितीय घटक है वहीं इससे जुड़े हुआ द्वितीय घटक यहाँ पर प्रथम घटक है। फिर जब हम इनको मिला रहे हैं तो इस सेट का प्रथम घटक और इस वाले क्रमित युग्म का द्वितीय घटक मिलाकर के क्रमित युग्म हमारे पास संबंध आर में हमें प्राप्त होना चाहिए। तो देखिए यहाँ पर है कंडीशन कैसे हमें मिल रही है। हमारे पास हमने क्या लिया, ए कॉमा बी, फिर हमारे पास क्या है, बी कॉमा ए। कंडीशन के हिसाब से अब हमारे पास क्या हमें प्राप्त होना चाहिए, ए कॉमा ए इस संबंध आर में सम्मिलित होना चाहिए। क्या यह इसमें सम्मिलित है? नहीं है, अतः यह संबंध संक्रामक संबंध नहीं है। अब हम एक छोटा सा और एग्जाम्पल लेते हैं दूसरा संबंध का। हमारा सेट यही है, A comma A, B comma B और हमारे पास क्या है, ए कॉमा बी। ये तीन क्रमित युग्म है हमारे पास। अब देखिए अवयव इस संबंध आर के, सबसे पहले हमने लिया ए कॉमा ए, फिर ए से फिर कौन सा लेना होगा हमको, ए कॉमा बी, इसको और इसको ले रहे हैं। तो देखिए हमें क्या प्राप्त होना चाहिए, ए कॉमा बी परिभाषा के अनुसार। तो क्या हमको ए कॉमा बी प्राप्त हो रहा है? हाँ, ए कॉमा बी हमारे इस संबंध में सम्मिलित है। अब हम जरा चेक करते हैं बी कॉमा बी। बी से देखिए बी यहाँ पर हमारा इसमें द्वितीय घटक है। आ, ऐसा कोई अवयव देखिए इसमें क्रमित युग्म जिसका प्रथम घटक बी हो नहीं है तो भी यह संक्रामक संबंध की कंडीशन को पूरा कर रहा है। अब हम जरा लेते हैं ए कॉमा बी। देखिए इसकी साइकिल, इसका क्रम लिख लेते हैं ए कॉमा बी, फिर यहाँ से हमारे पास क्या आएगा, बी कॉमा बी। यहाँ पर देखिए इनको सम्मिलित करने पे हमें प्राप्त हो रहा है ए कॉमा बी, जो कि इसमें सम्मिलित है। ए कॉमा बी हमारा ये यहाँ पर इस संबंध आर में सम्मिलित है, अतः हम कह सकते हैं हाँ यह संबंध संक्रामक संबंध है। एक और संबंध हम लेते हैं बी कॉमा सी, बहुत छोटा संबंध हमने लिया है। क्या यह संक्रामक संबंध है? हाँ है, क्योंकि ध्यान दीजिए परिभाषा हमारी क्या कह रही है, यदि A comma B belongs to R तथा B comma C belongs to R. अब यहाँ पे हमारे पास बी कॉमा सी हमारे पास इस संबंध में है, अब इससे जुड़ा हुआ हमारे पास दूसरा अवयव इस नहीं है तो भी यह संबंध जो है संक्रामक संबंध कहलाएगा। यदि A comma B belongs to R तथा B comma C belongs to R implies that A comma C belongs to R, क्योंकि इसमें ये अवयव, ये वाली कंडीशन यहाँ पर नहीं लग रही है, तो हम केवल इस एक कंडीशन से ही कह सकते हैं। तुल्यता संबंध, समुच्चय ए पर परिभाषित संबंध एक तुल्यता संबंध कहलाता है यदि आर स्वतुल्य, सम्मित तथा संक्रामक है, यानी कि इसमें तीनों कंडीशंस हमारी अप्लाई होती हैं। तो इसको भी हम एक छोटे से उदाहरण से समझ लेते हैं। हमारे पास एक सेट ए इस प्रकार है जिसके अवयव हमारा संबंध आर कुछ इस प्रकार परिभाषित है। इसको हम चेक करेंगे क्या इसमें तुल्यता संबंध हमारा, क्या यह संबंध तुल्यता संबंध है अथवा नहीं। देखते हैं, सबसे पहले स्वतुल्य की कंडीशन देखते हैं। हर अवयव का उसके साथ स्वतुल्य ए कॉमा ए, बी के साथ बी कॉमा बी, सी के साथ सी कॉमा सी इस संबंध आर में सम्मिलित हैं। हाँ है, तो यह संबंध जो है वह स्वतुल्य कहलाएगा। इसके बाद अब हम देखते हैं सम्मित की कंडीशन। ए कॉमा ए, इसका सम्मित भी हमको ए कॉमा ए मिलेगा, तो यह फॉलो कर रहा है। इसी प्रकार बी कॉमा बी का सम्मित बी कॉमा बी भी इस पे है, सी कॉमा सी का सम्मित भी सी कॉमा सी इसमें है, ए कॉमा बी का सम्मित बी कॉमा ए और बी कॉमा ए का सम्मित ए कॉमा बी भी इसमें सम्मिलित हैं। अतः यह संबंध आर हमारा सम्मित है। अब इसके बाद हम संक्रामक की कंडीशन को देखते हैं। संक्रामक संबंध के से देखें, अब हम सेट लेते हैं। ए कॉमा ए हमारा है, साइकिल हम लिख लेते हैं इसको क्रम से, ये हम रफ वर्क है एक तरीके से। ये ए कॉमा ए हमारे पास, फिर बी कॉमा बी। अब यहाँ से आप देखिए हमें क्या मिलना चाहिए, ए कॉमा बी क्या इसमें है? हाँ है। अब हम बी कॉमा बी फिर सी कॉमा सी से हम जरा देखें, बी कॉमा बी से के बाद इससे जुड़ा हुआ सेकंड कंपोनेंट से जुड़ा हुआ हमारे पास ये यहाँ पे प्राप्त हो रहा है। तो अब ये देखिए, इनको इनको क्रमबद्ध करने पर बी कॉमा ए क्या इसमें सम्मिलित है? हाँ, इसमें सम्मिलित है। सी कॉमा सी, हाँ, यह संक्रामक है। अब हम यहाँ पर ये वाला लेकर देखते हैं, ए कॉमा बी क्रमित युग्म, फिर हमारे पास आ रहा है बी कॉमा ए। यहाँ से इसको हमने समझा तो हमारे पास कंडीशन के हिसाब से A comma A belongs to ये आर है, यहाँ पर यह भी बिलोंग्स टू are है, तो इन दोनों से मिलाकर हमें ए कॉमा ए भी आर में प्राप्त हो रहा है। इसी प्रकार अब हम बी कॉमा ए के लिए देखें, बी कॉमा ए हमने लिखा बिलोंग्स टू are. अब यहाँ पे हमारे पास A comma A belongs to R है, इसमें इन दोनों को मिलाया तो हमारे पास B comma A also belongs to R हमको प्राप्त हो रहा है। अतः यह दिया गया यह जो संबंध है वह संक्रामक संबंध भी है। तो यदि कोई संबंध सम्मित, स्वतुल्य तथा संक्रामक तीनों ही है तो वह संबंध तुल्यता संबंध कहलाता है। अब मैं आप लोगों को करने के लिए है एक टेबल दे रही हूँ। इसमें टेबल में देखिए हमारा समुच्चय किस प्रकार है। यहाँ पे ये आर वास्तविक संख्याओं का समुच्चय है। फिर इसके बाद एक हमने ये त्रिभुज का समुच्चय लिया है। संबंध इनके अंतर्गत किस प्रकार परिभाषित है, यहाँ पर ये स्मॉलर देन के लिए परिभाषित है, ये ग्रेटर देन के लिए, ये इक्वल टू के लिए। यहाँ त्रिभुज में संबंध सर्वांगसम का है, एक में समरूपता के लिए। अब आप लोगों को करना क्या है, पहचानना है कि इन समुच्चयों के अंतर्गत ये जो संबंध परिभाषित हो रहे हैं, क्या यह स्वतुल्य, सम्मित, संक्रामक है अथवा नहीं, क्या इनमें तुल्यता संबंध लागू हो रहा है या नहीं। अब आप लोगों की सुविधा के लिए इस अध्याय से संबंधित पाठ्य सामग्री और अभ्यास कार्य मानव संसाधन विकास मंत्रालय भारत सरकार द्वारा विकसित दीक्षा मोबाइल एप्लीकेशन पर उपलब्ध है। आप इसको गूगल प्ले स्टोर या आईओएस से डाउनलोड कर सकते हैं और आपके उस, इस ऐप को डाउनलोड करके इस अध्याय से संबंधित प्रश्नों व अन्य गतिविधियों का अभ्यास कर सकते हैं। यह जो वीडियो है आपको यूट्यूब चैनल उत्तर प्रदेश Madhyamik Shiksha Vibhag पर उपलब्ध है, जिसे चैनल सब्सक्राइब करके आप देख सकते हैं। धन्यवाद।